मेरे पास एक सवाल आया कि सागर भाई एक बात बताओ कि जो यूट्यूबर्स होते हैं वो अपनी इनकम बताने में इतना झिझकते क्यों हैं, वो बताते क्यों नहीं, एग्जैक्ट फिगर में बोलते क्यों नहीं है कि मैं इतना कमाता हूं? आखिर इसके पीछे क्या राज है कि आ, कोई भी यूट्यूबर एग्जैक्टली अपनी इनकम फिगर नहीं बताता कि वो यूट्यूब से कितना कमाता है? इस चीज के बारे में बात करने वाले हैं हम। इस तरह का सवाल आप लोग पूछ रहे हो, जानना भी चाहिए, आज मैं आपको बताऊंगा। देखिए, जब हम यूट्यूब में जो हम वीडियो बनाते हैं उससे हमारा एडसेंस कनेक्टेड होता है। एडसेंस से गूगल की एक ऐसी सर्विस है जिसकी मदद से आप अगर कोई ब्लॉग बनाते हैं, लिखने वाला ब्लॉग बनाते हैं, वहां पर आप एड्स लगा सकते हैं गूगल की तरफ से, और जो एड लोग देखेंगे आपकी वेबसाइट पर आएंगे तो आप उससे पैसा कमा सकते हो। सेम सर्विस आपके यूट्यूब से भी कनेक्टेड होती है और उसी के थ्रू आपको पैसे आते हैं। एडसेंस की मदद से, गूगल की मदद से आपके यूट्यूब जो भी चैनल है उसकी जो वीडियोस हैं उस पर एड्स प्ले होते हैं और जो फाइनल महीने की 21 तारीख के पास आपके जो पैसे हैं वो आपके बैंक अकाउंट में डल जाते हैं। सीधी सी बात। अब गूगल की ये पॉलिसी है और ये पॉलिसी रही है कि आप अपनी इनकम नहीं बता सकते। क्यों? क्योंकि अगर आप अपनी इनकम बताएंगे, रेवेन्यू वाला पार्ट, आप ये बता सकते हैं कितने इंप्रेशन मिले आपके, आपके कितने व्यूज आए, कितने लाइक्स आए, कितना पेज इंप्रेशन है, कितनी बार दिखा है ऐड, ये सब आप बता सकते हो, लेकिन ये नहीं बता सकते कि आपने एग्जैक्ट इतना इनकम फिगर, मतलब इतने पैसे आपने कमाए। क्योंकि इससे ये होगा कि लोग क्वालिटी कंटेंट बनाने के अलावा सिर्फ पैसे के पीछे भागना शुरू कर देंगे और जो उनका मेन ऑब्जेक्टिव हो जाएगा वो यूट्यूब पर क्वालिटी कंटेंट बनाना नहीं होगा, बल्कि क्वालिटी पैसा कमाना होगा। क्योंकि ये गलत है कि आप सिर्फ पैसा कमाने के लिए कुछ भी कंटेंट बना रहे हो और कोई भी आप वैल्यू ऐड नहीं कर रहे हो यूट्यूब कम्युनिटी के लिए और यूट्यूब प्लेटफॉर्म के लिए, तो ये गलत है। अगर आपको दिखेगा कि कोई पर्टिकुलर चीज या पर्टिकुलर चीज से ज्यादा पैसे आ रहे हैं या ज्यादा पैसे वो लोग ज्यादा पैसे कमा रहे हैं, अरे उसको तो इतने रुपए आ रहे हैं, उसको तो इतने रुपए आ रहे हैं, तो आप उन रुपयों के पीछे भागोगे। आप इस चीज के पीछे नहीं भागोगे कि मुझे अपना चैनल कैसे ग्रो करना है, मुझे कैसे कंटेंट अच्छे से अच्छा बनाना है। इस चीज को रोकने के लिए गूगल ने ये पॉलिसी बनाई थी और ये चलती हुई आ रही है। बहुत सारे यूट्यूबर्स को इस पॉलिसी के बारे में पता नहीं है, लेकिन वो जब देखते हैं कि साथ वाले यूट्यूबर्स भी एग्जैक्ट फिगर अपना नहीं बताते हैं कि उन्होंने कितने पैसे कमाए, तो उनको लगता है कि शायद कोई कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक आएगी या कुछ चीज आएगी, तो वो भी नहीं बताते। इसीलिए हम नहीं बताते कि हमने अपने यूट्यूब से कितने पैसे कमाए हैं। ऐसी बहुत सारी थर्ड पार्टी वेबसाइट है और बहुत सारे लोग हैं जो ये बोलते हैं कि एक व्यू पे एक डॉलर मिलता है और Technical Sagar महीने के दो करोड़ रुपए कमाता है, चार करोड़ कमाता है, दस करोड़, दस करोड़ कमाता है, मतलब सौ करोड़ कमाता है। मतलब तुमको लगता है मैं इतना अमीर नहीं हूं मेरे भाई। तो मैंने आपको बता दिया कि ये सब झूठ बात है, जो भी आपको मेरे बारे में जो ब्लॉग्स वगैरह बनते हैं, लोग बोलते हैं कि सागर दस सौ करोड़ कमाता है, दस करोड़ कमाता है। अबे दस करोड़ कितने होते हैं? दस करोड़, दस करोड़ है वो, दस चिल्लड़ नहीं है। तो सब झूठ बात है, ये कोई नहीं बता सकता आपके अलावा और हमारे अलावा जो चैनल चलाता है वो भी नहीं बता सकता, क्योंकि ये पॉलिसी के अगेंस्ट है। और मॉरल तरीके से और ऐसे भी देखा जाए शिष्टाचार के तरीके पे तो कोई कितने पैसे कमाता है उसके बारे में कभी भी नहीं पूछना चाहिए। एक वजह यह भी है कि यार किसी की सैलरी और किसी कोई कितना पैसा कमाता है इस चीज़ के बारे में नहीं पूछना चाहिए, उस चीज़ के बारे में थोड़ा एम्बैरेसिंग होता है इस चीज़ में बात करना भी, लेकिन बहुत जिद करते हैं लोग। तो यूट्यूबर्स क्या करते हैं, किसी प्रोडक्ट, किसी चीज़ के रेफरेंस में वो बता देते हैं कि वो कितना पैसा कमाते हैं। वो बोलते हैं कि यार हमारे पास, मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं ये चीज़ खरीद सकता हूँ, वो चीज़ खरीद सकता हूँ। वो ये बताते हैं कि क्या चीज़ अफोर्ड कर सकते हैं, जिससे लोगों को एक रफ आइडिया लग जाए कि वो कितने पैसे कमाते हैं, लेकिन एग्जैक्ट फिगर उन्होंने इस महीने कितने पैसे कमाए वो नहीं बता सकते। अगर कोई बता रहा है तो शायद वो यूट्यूब की नज़र में नहीं आया है, या उनको थोड़ी ढील छोड़ दी गई है, या पॉलिसी को अभी इस, इस चीज़ को इतना ध्यान में नहीं रखा जा रहा है। इसके बारे में मुझे कोई अभी जानकारी नहीं है कि पॉलिसी अपडेट हुई है नहीं हुई है, लेकिन जो भी चीज़ है जो मुझे लगता है और जो मैंने रिसर्च से पाया है वो मैंने आपको बता दिया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और मैं दस करोड़ नहीं कमाता, ना ही सौ करोड़ की प्रॉपर्टी है मेरे पास। सौ करोड़ के तो यार अगर ऐसा हो गया ना किसी दिन, सही में यार सबको प्रसाद बंटवाऊंगा मैं। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज है जो आसान भाषा में आपको हैकिंग सिखा देंगे, ठीक है। तो पूरी टेक्निकलिटी मैंने बता दी आपको यार कैसे होता है, क्यों कोई इनकम नहीं बताता। और जो यूट्यूब की इनकम होती है ना भाई, वो भी बहुत फैक्टर पे वो उस पर जुड़ी हुई होती है, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, कितने एड्स प्ले हुए, किस तरह की आपके कंटेंट है, क्या है क्या नहीं है। यूट्यूब ये चाहता है बस कि भाई आप क्वालिटी कंटेंट बनाओ, आप सिर्फ कर्म किए जाओ, पैसे की चिंता मत करो। अगर काम अच्छा कर रहे हो, व्यू अच्छे मिल रहे हैं तो हम पैसे आपको दे देंगे, बस इतना याद रखो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। आप मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ना बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, नोटिफिकेशन मिल जाता है। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.